अलो फ्रेंट्स वेलकम टो इंस्परेशन आई एस डेली न्यूस अनलिस तोड़ी इस 31 जुलाई 2023 और गूंग टो डिसक्स इंपोर्टे न्यूस आर्टिकल्स अपिंदू इन एक्सप्रेस एंड पीड तो आज का हमारा पहला न्यूस है वह आपने रेसेंटले सुना होगा कि करीब 46-year-old जो नेमाटोर्ड है जो जिसको हम राउंड वाम बोलते हैं और वह परमाफ्रोस्ट में मिला है और लगभग लगभग रिसेंटली उसको वापीस से जिन्दा किया गया है मतलब यह अभी तक का डॉर्मेंसी का हाइस रिकॉर्ड है मतलब आप समाझ सकते हैं कि 46 46,000-year-old एक और्गनिजम जो डॉर्मेंट कर्णिशन ने पढ़ा हुआ था परमाफ्रोस्ट में मतलब वर्फ में उसे वापीस से जिन्दा किया गया है और यह साइंटिस्ट के लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है प्लस यह मेडिकल साइंस के लिए बहुत बड़ी को बढ़ा सकता है along with along with हमारी जो एजिंग की जो प्रॉब्लम है उसको ही बहुत हट तक सॉल्व किया जा सकता है बहुती इंट्रेस्टिंग डिस्कवरी है और बहुती इंट्रेस्टिंग रिसर्च हुआ है लाइप साइन्स में और हुमानटी के लिए कहा जा सकता है कि यह सबसे एडवांस रिसर्च होगा इसमें और इट केन नूफ इन फील्ड और नूब दोर्स टू दर एनीमल कि इंसान आने वाले समय में हो सकता है कि इंसानों को भी ऐसे डॉर्मेंट रखा जाए और दूसरे आपके प्लैनेट चेह दूसरे स्टार्स तक हम लोग इसको ट्रेवल किया इसको यूज करके ट्रेवल किया जा सकता है अपने फिल्मों में बहुत बार देखा भी होगा कि ल या ह Rat maior जैसे आपनों को मालम होगा roundworm या जो निममेट सकी is not required या पएट में जो किड़ा बागेरा होते हैं इनको राओं बोलते है और बी सिर्टेश अफ लॉल्में जाए तो नयों करेंगे सक्वांट शचीन को 10 आइसट रॉंस प्रदीश सब्द अगर कोई भी ऐसी मिट्टी मतलब माइनस 22 डिग्रीज पर रहे रही है लगभग दो सालों तक उसको हम लोग पर्माफ्रोस्ट बोलते हैं और इसका जो कंडिशन्स यह है कि पर्माफ्रोस्ट पुरे मतलब आल्मोस्ट दो साल उसको ठंडा रहना पड़ेगा जैसे कि आईस बर्फ और स्यं नंगों को ज कैड़क है अगर इसके लुपिशि醒 को अलुको बोले हैं बोले अरसा पर्माफ्रोस्ट के बार में फॉमस पर्माफ्रोस्ट को अव इस पर्माफ्रोस्टा दा कि जहीं हुक ह fewमाल्य 있으면 ही मॉन सबलु सब्सकर करमाफ्रो तो नौर्दन हमिस्प्यार में बहुत हतक यह लाइन्ड है क्योंकि शौदन हमेर में उतना जमीन है नहीं अधिकतर समुथ रहे हैं composition care the parent first of the program process made up of a combination of soil rocks and sand that are held together by ice okay soil ho gaya rock ho gaya sand ho gaya and support the boru film so पकड़करक हुआ फ्र स्वेल आइच सब परफ ससे फ्रोजन अल्ünden रहा लॉग्य सब एका हुए इस को परफ शब परफ ते फ्रोजन all year long and near the surface परफ लूगर स्वेल also contain large quantities of organic compound of this organic compound with Jessica material leftover from dead end plants that अब यह देखते हैं कि रिसंटली हाउ तो तो अब यह देखते हैं कि रिसंटली हाउ तो अब यह देखते हैं कि रिसंटली हाउ तो उन्हों ने क्या किया कि जो उसको क्या किया उसको पिगलाया मैंनस मद वतार 20 दिगरी संटीड तक लेगे तक लेगे एंड रूम तो पर सेवरल विक्स अंटिल दें मेल्टेट ठीक है उसको उससमा तक रखा गया जब तक वो अब वेकिंग द वोंच द एंशन राओं मों स्लोली बिगन व्रीग लिंग अरूंट वोग फ्रम देर दाओं इस वोले तो श्रीक को वोले एक एक वोंच रहें को रखागे अपने अब यह जन्रेड ओके जिंदा ने接्स में and they can cause damage to our ecosystem so global warming cause surface of the temperature to rise and uh उसके बाद होगा क्या कि पर्मफ्रोस्ट वांप आ पर्मफ्रोस्ट गरम हो जाएगा and frozen organic matter throze and decay वो मिट्टी जो organic matter है मतलब शड़ना सुरू होगा और शड़ने के जलते हैं they will give rise to methane formations the greenhouse gas 25 times more effective after trapping heat from and then carbon dioxide so methane बहुत जाद जाद होगा और methane जाद जाद होगा और methane जाद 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 होगा और methane जाद जाद होगा होगा हीट को अपने अंदर में अब्सोर्ब करका रखेगा that is greenhouse effect होगा and the carbon is released into the atmosphere or carbon we release होगा उससे भी जाद है amount of heat trap होगा and at the end emission from the permafrost accelerate global warming which then accelerates the permafrost melt and global warming could much more worse than the predicted okay so this is the conditions of the permafrost and it is time bomb permafrost time bomb भी बोला जारा okay so it can give rise to a very dangerous repercussions to our environment and the host of the global warming or speed up होजर so that is the terms related with the uh this permafrost it can it can give certain linkage or host of the ups is full link or caps equation go through this one next two news who had graded response action plan grab um recently the commission for air quality management in ncr and adjoining area caqm announced revision of the graded air response action plan which will come into the force with effect from first October 2023 in the entire national capital region so entire national capital region पे जीरे पी स्टार्ट हो जाएगा यह है क्या देखे नॉर्मली कहां यह जाता है it is a set of emergency measure एक तरह का emergency measure है that kick-ins to prevent further deterioration of air quality once it reaches a certain threshold in the Delhi NCR region मतलब अगर मालो एक conditions एक certain conditions एक certain certain level को अगर दिल्ली की जो हवा है और वो उस तरह से इतना polluted हो जाए एक पर्टिकुलर लेवल तक यह automatically यह सारे response action action start हो जाएगा so grab was first notified in January 2012 by the Ministry of Environment and forest and climate change उन्होंने ही पहले इसको suggest किया था but यह कैसे एक implement होगा so the commissions for air quality management has constituted a subcommittee for the operationalization of the grab so grab के लिए एक कमिटी बनाई गई है this body include official from the CAQM member secretaries of pollution control board of Uttar Pradesh Delhi, Haryana and Rajasthan it can come into your examinations कौन-कौन log involved by state involved by Iwala the center pollution control board uh a scientific from uh from a scientist from the IMD uh Indian Metrological Department and one from the IIT Mumbai and health advisor on the team may include using offices and the subcommittee is required to meet frequently to issue orders to invoke the grab okay the order and direction of the CAQM will prevent in prevail in case of any conflict between direction and directions issued by the state government and the CAQM so if state government and the CAQM and the CAQM. So if state government ने भी कुछ direction दिया और CAQM ने कुई direction दिया तो इनका implement होगा ठीक है so this is regarding the uh graduate response action plan next इसमें क्या का involved होगा तो सबसे पहला what are the revised measures number one stage one में होगा poor air quality index ranging 201 to 300 in force NGT national green tribunal honorable supreme court order on over aged diesel petrol vehicle तो जो भी Supreme Court ने order दिया है कि जो over aged diesel या petrol vehicle है उनको दिली से हटाओ निकालो यहां से stage 2 होगा बहुत poor rigorous action to combat air pollution at identified hot spot in the region rigorous action होगा जहां पी उनको लगे कि यह region hot spot है pollutions के लिए stage 3 है severe that is air quality index 400 once like 450 तक होगा इंपो स्कूल तक बंद कर दिया जाएगा और यह सब सारे वेहिकल्स को बंद कर दिया जाएगा वह दिल्ली में एंटर करने नहीं दिया जाएगा एक्सेप्ट इलेक्रिक वेहिकल और cng वेहिकल्स जो भी दिल्ली से आउटर रेजिस्टर आउटर पाहर को जो रेस्ट्रेशन वाले जितने वेहिकल्स होंगे उनको दिल्ली के अंदर में stringent actions meaning. तुच को ध्यार मिंवी क्यों सो क्या निखली सिंधार मॉला गैना को νसी की को था त्रोइद बातिक रहा थिट चेसको और है को यूदि हूख को 강झा कें है, और स्द्रील में-व् Πारिश्टिंग आशेक। पीजिसरे क्या थी था स्वर्शक्ति पर सीहिवार्ट मबनेक अप्टो कौबलत प्लाइब आए या रिंत रिपाट से रॉ Mansion По यू जिमा ऐ है घ्राइब आए आःसे सर्जृ आउटेजिक रिंग तरफ आउटेर से थरे रख फ त्यरॉ-कोर बहुत हैul अबटालिपल पंडाए के यह खाय है और गढटार Figden p alt टेड मेरNS आकन ऑग अडआ लूंपर से और यूंपर टो यूर आधर आधर गढ मेर्का एगाग कुंपर्डण का इसको यूंप यूंपॉ कर दो कि आन गायर इंजे डोंपर गया इंजी स patients power source for small vehicles such as procliffs and as battery chargers from mobile phones digital camera laptops another small electronic gadget okay and it has a high energy density higher efficiency and low operating temperature so energy density high efficiency and low operating temperature a gaug legends problem nahi hai but they are also much safer to operate because they deal with liquid fuel take a liquid full medial car that'll so you say other so they are more helpful mother they are more safe than the gases now here this is regarding the platinum and cobalt catalyst next a next of our news our lifestyle for environment yeah so much now the Indian Embassy in Kathmandu and the Indian Consulate General in Birganch recently held a series of events on the life missions, ठीक है, life mission इन्हों ने start किया है, and this action is related to saving power, use of water, eliminating single-use plastic, e-waste and more, ठीक है, कुछ ऐसे program initiate किये गए है, ताकि environment को बचाया जा सके, क्या क्या है, life mission, the mission life or lifestyle for environment is an Indian-led global mass movement to nudge individual and community actions to protect and preserve the environment, ठीक है, individual plus community को थोड़ा सा हिलाएगा कि आप ये environment को protect करेगे, it was launched by the Indian Prime Minister at the 26th UN Climate Change Conference of Parties COP26 in Glasgow in November 2021, so November 2021 में इसको प्ये मोधिन इसको अनॉंस किया था, and the program hopes to mobilize 1 billion Indian as well as people in other countries to become individual who practice sustainable lifestyle, sustainable lifestyle achieve करना चाहते है, उसको use करना चाहते है, the global movement will showcase sustainable goals and goals and climate action taken by the countries and individuals around the world, ठीक है, वो showcase करेगा कि कौन कौन सी country ने क्या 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 actions लिया है, it makes the fight against climate change democratic and in which everyone can contribute with their respective capacity, जिसको जितनी मत्व पावर है उतना वो help कर सकता है, climate को protect करने में, it involves the spirit of P3 model that is pro planet people, and its function on the basic principle of lifestyle of the planet for the planet and by the planet, ठीक है, तभी ये कुछ चीज़ होगी, जो life missions के एसंग attached होगी, next, last अगर देखा जाए, इसका एम कहा है, its aim at following a three-prong strategy for changing people's collective approach towards sustainability, जैसे, number one, nudging individuals to practice simple yet effective environment friendly actions in their daily lives, ठीक है, जैसे, enabling industries and market to respond swiftly to the changing, changing demand, your supply, to influence government and industrial policy to support both sustainable consumptions and productions, ठीक है, उसमे भी ये help करेगा, तो हर चीज़ क्या होना चीज़, कही न कहीं green होनी चीज़, प्लस environment friendly होनी चीज़, both from the supply to the demand as well as the policies also, तो this is regarding the life missions, so that's all for today in daily news analysis, आज के लिए इतना है, and if you want the PDF of this lecture you can always visit our telegram channel at inspirationis, you can also follow our social media page like facebook, instagram and youtube channel, thanks for watching and please do subscribe to our youtube channel and facebook page for such other video contents, take care.